तो बच्छों आज हम पढ़ेंगे पी एन संदी डायोड क्या पढ़ेंगे पी एन संदी डायोड बनाने के लिए अर्धिचालकों की साहता ली जाती है और उससे बनता है पी एन संदी डायोड तो मैं तुमर पढ़ा चुका हूं इससे पहले पी टायप अर्धिचालक और एंड टायप अर्धिचालकों को एक साथ मिलाकर रख देते हैं तो उनकी बांडरी बनती है यह बांडरी है जैसे इस तरफ का यह पूरा का पूरा है यह हमारा पी छेत्र है और यहां से यह वाला प्लस प्लस धब रहे हैं वह पूरा पूरा है तो यहला भी तहलों हमाली कहला तो हमाला के जो फीछेत्र होता है उसके अंदर तुम जानते हैं ग्राहिक लादव होते हैं तो इस्तिर में दाता पर मालु होता है जो क्यां सब्सक्राइब होने के कारण यहां पर सब्सक्राइब होती है उतने ही उसमें कोटर होती है यह उतने ही कोटर है और जितने दनायन है उतने ही मुक्त इलक्ट्रोन है इस कारण यह दोनों ही छेत्र उदासिन रहती है अब बात आती है कि यहां पर समीप में यहां पर जैसे इस विए यहां पर भी होते हैं इस तुरह इलक्टर वह ते हैं उतने यह एक द्रम कि दूध में इस पास आते हैं तो आकर्षन के कारण संदी के समीव वाले मुक्ति एक दूसरे को समाथ कर देंगे जिस से संदी के समीव एक तरफ और एक तरफ नेगेटिव और एक तरफ नेगेटिव वह आवेश होने कारणे गट चित्र काम करने लगता है और तुम जानते हो वह तरफ शेक्र दंसे रिड की और कारी करता है तो यहां पर हमने लिखा है और जानते हैं कि जहां पर वैदुत्षेत्र होगा वहां पर विवांतर आ जाएगा इस वैदुत्षेत्र के बीच एक विवांतर इस्थापित हो जाएगा इस विवांतर को यहां के मुक्त इलेक्ट्रों को एक दूसर से संयोग करना है आकर्श्रम की काने इक दूसर की आना चाहरे थे तो इन दोनों को इस वारी परस्तिक वाली मोटाइ बार्टाइक को पार करना पढ़ेगा से दो बीचें सभीव का वह शेत्र जिसमें कोई आवेश वाहव चलन सील नहीं होता उस छेत्र को कहते हैं अब अब च्छे परत समझें तो इस तरह से पी अंचे डामिट हमारा त्यार होता है